हेलो स्टूडेंट्स, मैं संदीप सिंह वेलकम करता हूं आपके अपने channel magnet brains Hindi medium में, जहां पर मिलता है आपको complete school education free of cost. तो जैसे कि हम मिला करते हैं हमारे Physics सब्जेक्ट के साथ, और इन दिनों हम डिस्कस कर रहे हैं हमारे चैप्टर gravitation के MCQs क्वेश्चंस को। मतलब हमने इस चैप्टर को देखा, समझा, सीखा, इसके हर एक कॉन्सेप्ट पे हमने बात करी, हमने न्यूमेरिकल प्रॉब्लम्स किए, हमने ncert एक्सरसाइज क्वेश्चंस को कवर अप किया। अब बारी है एक बार और इस चैप्टर को रिवाइज करने का, और रिवीजन का सबसे बेहतर तरीका होता है MCQs क्वेश्चंस। सिंपली करना क्या होता है भाई, तो आपके सामने यहां पर क्वेश्चंस फ्लैश होंगे, एक बार आप सॉल्व करने की कोशिश करेंगे एंड देन उसके बाद आप आंसर क्रॉस वेरीफाई करते चले जाएंगे। पूरे चैप्टर में से नंबर ऑफ क्वेश्चंस ज्यादा हो जाते हैं क्योंकि MCQs टाइप है, कम समय में मैक्सिमम रिवीजन अगर चाहिए तो सबसे बेहतर तरीका है। तो ये सेशन इक्वली इंपॉर्टेंट होने वाला है भाई स्कूल पॉइंट ऑफ व्यू से भी and competitive point of view से भी। मतलब अगर आप जेई एस्पिरेंट हो, neet एस्पिरेंट हो या फिर आप सीयूईटी की प्रिपरेशन कर रहे हैं, ये सेगमेंट बहुत ज्यादा मजेदार होने वाली है खुद के रिवीजन के लिए, खुद के तैयारी के लिए। तो चलिए फटाफट से शुरू कर लेते हैं हम ये सेकंड सेगमेंट को, जहां पर हम ट्वेंटी सिक्स्थ ऑनवर्ड क्वेश्चंस को करेंगे। ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चंस हम लोगों ने इसके प्रीवियस वन सेशन में निपटा लिए हैं। तो शुरुआत करते हैं यहां पे, और ये क्वेश्चंस प्लैनेटरी मोशन के ऊपर आने वाला है। ग्रेविटेशनल के बेसिस पे हमने शुरू के 25 क्वेश्चंस किए। तो आइए जरा देखते हैं हम किस प्रकार के क्वेश्चंस हैं। तो सबसे पहले हमारे पास क्वेश्चन नंबर 26 है एंड इसमें कह रहे हैं कि यदि गुरुत्वीय स्थितिज ऊर्जा का शून्य अनंत पर है तो उपग्रह की कुल ऊर्जा कितनी होगी। अगर, अगर यहां पे कह रहे हैं कि यदि गुरुत्वीय स्थितिज ऊर्जा जो है, जैसा कि हमें पता है गुरुत्वीय स्थितिज ऊर्जा जो है इनफाइनाइट पे कितनी हो जाती है भैया, जीरो हो जाती है। अनंत पे जब चले जाएंगे तो ये जीरो हो जाती है। रीजन भी है ना कि u इक्वल्स टू क्या होता है भाई, तो u इक्वल्स टू होता है minus G M M upon में आर। अब ये अगर ये आर की वैल्यू आपके तो अनंत रख दो, एक खूब बड़े नंबर से इसको डिवाइड करोगे तो भैया जीरो ही तो आएगी। और ये जीरो आने का मतलब क्या है, तो जीरो आने का मतलब यहां पर कह रहे हैं तो उपग्रह की कुल ऊर्जा कितनी है। अब वहां पे, वहां पे स्थितिज ऊर्जा तो खत्म होगी, तो उपग्रह के पास कौन सी ऊर्जा बची, क्या गतिज ऊर्जा बची, स्थितिज ऊर्जा का ऋणात्मक बचा या शून्य बचा या इनमें से कोई नहीं। तो भैया जब वहां पर पहुंचेंगे तो हमारे पास गतिज ऊर्जा बचेगी, स्थितिज ऊर्जा जीरो हुई है, क्योंकि टोटल एनर्जी जो होती है, टोटल एनर्जी जो मुझे देखने को मिलेगी, ई नेट कह लेता हूं, यह हमेशा ही सबमिशन होता है potential energy plus kinetic energy की। अब अगर पोटेंशियल की कहीं पे वैल्यू जीरो, इसका मतलब कुल ऊर्जा किसके फॉर्म में नहीं थे, काइनेटिक एनर्जी के। भाई ये टोटल एनर्जी जीरो तो होने वाली नहीं है, तो मतलब टोटल एनर्जी किसके फॉर्म में निहित हो जाएगी वहां पर, काइनेटिक एनर्जी, गतिज ऊर्जा के रूप में। अगले सवाल पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 27।
पृथ्वी की त्रिज्या चौसठ सौ किलोमीटर और G ten metre per second square है। विषुवत रेखा पर पांच किलोग्राम पिंड का भार शून्य होने के लिए पृथ्वी का घूर्णन वेग कितना होगा? तो देखिए ना, अगर इसको शून्य होना है, किसको भाई, भार को, तो भार शून्य होने का मतलब भार बराबर वेट बराबर मतलब ये होता क्या है, एम जी। चूंकि द्रव्यमान तो शून्य होने से रहा, मतलब मैं यहां पर क्या लिखता हूं, चूंकि मास तो कभी भी शून्य होगा नहीं, तो अल्टीमेट मतलब है कि ये जीरो होना पड़ेगा किसको, जी को। और मुझे एक और बात पता है कि विषुवत रेखा पर पांच किलोग्राम का पिंड का भार शून्य होने के लिए जी के मान में वेरिएशन चाहिए, तो जी के मान में वेरिएशन आएगा किससे, घूर्णन वेग से। क्योंकि देखिए ना, ये जो जी होता है, जी डैश बेसिकली, ये G minus R omega square cos square lambda होता है। अब यहां पर जब मैं विषुवत रेखा पर हूं तो विषुवत रेखा पर ध्यान से देखेंगे, विषुवत रेखा पर लैम्डा इक्वल्स टू हो गया भैया जीरो, आर कांस्टेंट ही है, तो बदलाव किस में लाओगे, ओमेगा में ही लाएंगे ना। तो मैं कहता हूं कि भैया वहां पर अगर इसका मान हो जाना है क्या, जीरो, मतलब जी डैश का मान जो हो जाए वहां पे कितना हो जाए, जीरो हो जाए, और जी का मान यहां पर दिया हुआ है, तो ये जी जीरो होने का मतलब क्या है भैया, तो यहां पर जी डैश कह लेता हूं, इसको क्या कह लेता हूं, वहां पर जो भार मिलेगा वो जी डैश मिलेगा। तो ये जी डैश का मान तो हो गया भैया जीरो, जी का मान दस दिया हुआ है, माइनस आर का भी मान दिया है सिक्सटीन हंड्रेड, ये हो गया सिक्सटीन हंड्रेड, और ओमेगा स्क्वायर इसका कुछ कर नहीं सकते, cos zero degree, cos square zero degree मतलब वन हो जाएगा। एक पॉइंट देखिए, ये जो पूरे टर्म है इसको इधर ले आते हैं तो चौसठ सौ omega square is equals to दस, क्योंकि भाई ये जो है, ये जो है कॉस जीरो डिग्री का मान, कॉस जीरो डिग्री का मान होता है भैया वन, तो कॉस जीरो डिग्री का मान तो हो गया वन, तो ये इतना ही बचा। अब omega square is equals to करने से पहले इसको एक तो उड़ाई देता हूं, ये कितना आ जाएगा भाई, कुछ मान में कोई चेंजेस किलोमीटर में है, अच्छा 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 ठीक है ना, इसको मीटर में कर लेते हैं भाई, है ना, अदरवाइज दिक्कत करेगा ये। एक काम करते हैं, इसको छोटा सा छोटा सा काम और यहां पे जो वैल्यू लिखी है इसको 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 into ten to the power, into ten to the power कितना, थ्री, अब इंटू ओमेगा स्क्वायर लिख देता हूं, अभी चलेगा। ये कितना भाई, तो six point four into ten to the power six, यही होगा, six point four into ten to the power six omega square. अब अगर मैं निकालता हूं ओमेगा स्क्वायर तो ये हो गया ten upon six point four into ten to the power six, एक जीरो खत्म हो गया, मतलब एक बटा में चौसठ पर, ठीक है ना, सिक्सटी फोर पर चार जीरो, है ना, ये पांच बचा तो 6.4 था, चार जीरो बचेगा, ठीक है। अगर ये चार जीरो बच रहा है तो ये हो गया भैया omega equals to under root of एक बटा में चौसठ पर एक दो तीन चार, तो ये कितना मिलेगा, आठ अठाई चौसठ और दो जीरो, तो मतलब एक बटा में आठ सौ, एक बटा में आठ सौ। और ओमेगा है तो ये क्या बनेगा, रेडियन प्रति सेकंड। ओमेगा है मतलब रेडियन प्रति सेकंड, यानी घूर्णी गति हो रहा है ना, तो ये हो गया one upon eight hundred radian प्रति सेकंड, यानी C option is the correct one. ध्यान से देखिए, सी ऑप्शन बिल्कुल सही दिख रहा होगा, है ना, ठीक। चलिए, तो यहां पर होता है भैया हमारा क्वेश्चन नंबर 27 सॉल्व। बढ़ते हैं हम क्वेश्चन नंबर 28 की तरफ, 28वां प्रश्न। ये कह रहे हैं एक अंतरिक्ष यात्री का पृथ्वी पर भार 81 किलोग्राम है। मंगल ग्रह जिसका द्रव्यमान पृथ्वी के द्रव्यमान का एक बटा नौ तथा त्रिज्या पृथ्वी के त्रिज्या के एक बटा दो है, तो अंतरिक्ष यात्री का भार होगा। तो एक काम करते हैं ना, पहले एक काम करते हैं, सबसे पहले तो हम इनके रिलेशनशिप निकाल लेते हैं, मतलब जी निकाल लेते हैं। तो जी, जी के लिए जब बात कर रहे हैं तो देखिए ना, पृथ्वी पर भार दिया है वो छोड़िए, अभी बात करते हैं द्रव्यमान पृथ्वी के द्रव्यमान का एक बटा नौ है। मंगल ग्रह का द्रव्यमान पृथ्वी के एक बटा नौ है, तो मंगल का मतलब, अ, मास ऑफ मार्स ऐसा कहूं, ठीक है, पृथ्वी के द्रव्यमान के एक बटा नौ टाइम्स ऑफ एम ई है, यानी इसको लिख सकते हैं एम एम अपॉन में M E is equals to one upon nine, इसको कैप्स में ही लिख लीजिए, ठीक है। तथा त्रिज्या पृथ्वी के त्रिज्या के एक बटा दो है, त्रिज्या मतलब आर जो है मून का वो एक बटा दो है, आर जो है अर्थ का, तो R M upon R E की जो वैल्यू है वो है वन अपॉन टू। अब कह रहे हैं अंतरिक्ष यात्री का भार, तो भैया हम लोगों ने ये जी के बारे में डिस्कशन करना है। जी, जी के ही देखिए मास तो कहीं चेंज होगा नहीं, मास जो है इसका भार गिवन नहीं है, मास तो चेंज नहीं होगा, द्रव्यमान कभी बदलेगा नहीं, द्रव्यमान नेवर बी जीरो या नेवर बी, द्रव्यमान नहीं बदलता है, द्रव्यमान समान रहेगा, ऐसा लिख लेते हो, द्रव्यमान समान रहेगा। तो द्रव्यमान समान रहेगा तो वेट दो ही लोगों से बना भैया, एम जी, एम तो कांस्टेंट हो गया, तो जी जो है वो बदलेगा। तो जी को बदलने के लिए काम करते हैं, जी इक्वल्स टू होता है भैया G M upon R square. Can we return as this M as, this M as four by three pi R cube rho upon में आर स्क्वायर, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है।
इसमें कोई समस्या नहीं आनी चाहिए, ठीक। तो अगर मैं यहां से, अच्छा एक काम करते हैं ना, इसको इतना भी लिखने की जरूरत मेरे हिसाब से है नहीं, यहीं कहीं सॉल्व हो जाएगा। ये है जी एम अपॉन में आर स्क्वायर. अब यहां पर जी तो कांस्टेंट है, जी अगर कांस्टेंट है तो small g is proportional to हो गया कि क्या भाई, mass upon square of radius. तो अगर मैं लिखता हूं इसको कि जी मार्स पे, तो जी मार्स पे कितना हो जाएगा, तो जी मार्स पे अपॉन जी अर्थ, ये एम अपॉन आर स्क्वायर होता है, तो ये हो गया M M upon R M का स्क्वायर इनटू, इसके अपॉन में जी ई रखेंगे। चलो एक बार अच्छे से लिख देता हूं मैं, कहता हूं कि ये हो गया भैया Mars of mass of Mars upon radius of Mars का square upon mass of earth upon radius of earth का स्क्वायर, यही होगा। अब इसको कर लेता हूं तो थोड़ा सा आपको फ्रेशली दिख जाएगा। मास और मास किसका भाई, मार्स का, है ना, मंगल का द्रव्यमान बटा में पृथ्वी का द्रव्यमान इनटू, ये पृथ्वी के द्रव्यमान के साथ में रेडियस जो है तो ऊपर चली जाएगी और इसकी रेडियस किधर रह जाएगी, नीचे रह जाएगी। अब देखिए आपके सामने कुछ मान गिवन है क्या, तो बिल्कुल गिवन है भाई, M M upon M E given है वन अपॉन नाइन, यही कर लेता हूं। M M upon M E कितना है one upon nine into R E square upon R M square जो है, R M upon R E जब गिवन है तो आर ई अपॉन में आर एम कितना हो जाएगा भाई, तो ये हो जाएगा two upon one. How much, it's two upon one. अगर यहीं से R E upon R M का स्क्वायर कर लिया जाए तो ये कितना हो जाएगा, टू अपॉन वन का square. That means G M upon G E is equals to one upon nine times of four, मतलब फोर अपॉन नाइन। अब कहते हैं कि उस व्यक्ति का भार, तो मार्स पे जी एम कितना हो गया भाई, तो ये nine times of, sorry, four upon nine times of GE के बराबर हो गया। अब वेट निकालना है कहां पर, मार्स पर, तो डब्ल्यू मार्स पर कितना हो जाएगा भाई, तो mass into G M, Mars in mass into G M, तो मास तो उस पिंड का उतना ही रहेगा, मतलब जो व्यक्ति है उसका मास तो बदलेगा नहीं। जीएम की वैल्यू जरूर यहां पर मेरे को पता है कितनी गिवन है, जीएम की वैल्यू है four upon nine times of GE, तो मतलब उसका जो वेट है नया वो कितना निकलेगा भाई, तो एम की वैल्यू दी है इक्यासी, तो ये हो गया इक्यासी गुणे चार बटा में नौ टाइम्स ऑफ जीई। ठीक है, ठीक है, अब देखिए इसको उठा करके अगर हम कैंसिल करें तो नौ नवा इक्यासी, तो ये नौ चौवे के छत्तीस, W M is equals to कितना, छत्तीस टाइम्स ऑफ जी ई, कितना, छत्तीस टाइम्स ऑफ जी ई, मतलब छत्तीस के जी भार। ये अल्टीमेटली कितना आ गया, यह अतः ये कितना हो गया, छत्तीस के जी भार। ये छत्तीस इंटू एम ई लिखेंगे, ये वेट ही हो जाएगा, तो ये हो गया छत्तीस के जी भार, यानी हमारा option number B is the correct one. ठीक है, चलिए आपको जब भी ऐसे क्वेश्चंस आते हैं आप तो बस रिलेशन निकालिए, जैसे हम लोगों ने यहां पर ये रिलेशन निकाला और रिलेशन निकाल करके काम कर लिया। ठीक है, अगले सवाल पे बढ़ता हूं, मैं बढ़ता हूं क्वेश्चन नंबर उनतीस पे। कह रहे सुदूर अंतरिक्ष में स्थित एक गोलाकार ग्रह का द्रव्यमान m तथा व्यास d है। M द्रव्यमान का एक कण इस ग्रह की सतह के निकट से स्वतंत्रता पूर्वक गिर रहा है। इस कण का गुरुत्वीय त्वरण किसके अनुक्रमानुपाती होगा? देखिए, सुदूर अंतरिक्ष में एक गोलाकार ग्रह जिसका द्रव्यमान m है, व्यास दिया हुआ है d, है ना। अगर m द्रव्यमान के कण के सतह से निकट से स्वतंत्रता पूर्वक गिर रहा है, मतलब g की बात करना चाह रहे हैं। G क्या होता है भाई? तो ये होता है जी एम अपॉन में आर स्क्वायर. अब अगर इस आर स्क्वायर की जगह पर दिया है d, तो d कितना होता है? D मतलब ट्वाइस ऑफ आर, मतलब r equals to d upon में टू। तो सीधा सिंपली रखिए जी एम अपॉन में, इस आर की जगह पर रख दीजिए डी अपॉन टू का स्क्वायर, अल्टीमेटली टू टू द फोर, तो जी एम अपॉन में डी स्क्वायर अपॉन में फोर, फोर ऊपर जाएगा तो फोर जी एम अपॉन में D square, four G M upon में डी स्क्वायर। तो इसका मतलब यह हो गया कि गुरुत्वीय त्वरण किसके अनुक्रमानुपाती होगा। तो यहां पर सीधा अगर मैं लिखूं, ये देखिए g is equals to G four M upon में डी स्क्वायर। तो ये जो g है ये तो यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट है, इसको अगर स्थिरांक मान लिया, इस g को क्या मान लिया, इस g को मान लिया भैया स्थिरांक है ही स्थिरांक वैसे तो, तो यहां पर ये जो g है ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाएगा four M upon D square के, खत्म। अब कहेंगे कि इस m का कुछ नहीं किया, तो भैया ये जो g है ये पिंड के द्रव्यमान पर निर्भर नहीं करती, पिंड के द्रव्यमान पर निर्भर नहीं करती है, इसको पिंड के द्रव्यमान से कोई लेना देना नहीं। तो ये आंसर हो गया फोर एम अपॉन में डी स्क्वायर, यानी सेकंड। ठीक है, एक बात ध्यान में रखेंगे भाई, ये जी है ना, ये इसके मान पे निर्भर नहीं करती है ना, तो इसलिए उसका कोई यूटिलिटी नहीं था। अगले सवाल पे बढ़ते क्वेश्चन नंबर तीसवें पे।
पृथ्वी की सतह पर एक दूसरे से डी दूरी पर रखे दो द्रव्यमानों के मध्य gurutvaakarshan बल 6 न्यूटन है। यदि ये द्रव्यमान चंद्रमा की सतह पर ले जाकर एक दूसरे से उसी डी दूरी पर रखे जाएं तो दोनों के बीच में लगने वाला बल कितना होगा? अगर देखिए ये ये जो दो दो पिंडों के बीच में लगने वाला जो द्रव्यमान है, सॉरी gurutvaakarshan बल है, ये अगर पृथ्वी पर रखे हैं तो 6 न्यूटन है, तो चंद्रमा पर भी ले जाएंगे तो 6 न्यूटन ही होगा। कारण क्या है भाई? क्योंकि इसका आंसर आप ऐसा समझ सकते हैं कि दो पिंडों के बीच में, फॉर्मूले से भी देखिए, दो पिंडों के बीच में लगने वाला गुरुत्वीय बल, लगने वाला गुरुत्वीय बल किसी तीसरे द्रव्यमान से, किसी तीसरे द्रव्यमान से स्वतंत्र होता है। कैसा होता है भाई? स्वतंत्र होता है, फ्री होता है, उसको कोई लेन देन नहीं। इन दोनों के बीच में लगने वाला force, suppose this is mass m1, this is mass m2 and the distance between both is d, then F is equals to G m1 m2 upon d square. See, in this formula there is no interference of third mass, that is M3. मतलब मैं ये कहना चाह रहा हूं कि भैया ये दो द्रव्यमान है, इनके बीच में m1 और m2 जो दो द्रव्यमान है, इनके बीच में लगने वाला gurutvaakarshan बल तृतीय द्रव्यमान से कोई लेना देना नहीं, इसके अंदर में कोई इंफ्लुएंस नहीं है तीसरे वाले मास का। तो इसका मतलब फॉर्मूले में नहीं है, यानी वो कहीं पे वेरिएशन नहीं डालता, नहीं डालता तो इसको चांद पे रखो, पृथ्वी पर रखो, या फ्री स्पेस में ले जाकर के रख लीजिए। मैं तो कहता हूं फ्री स्पेस में ले जाइए, वहां पर भी छह न्यूटन ही होगा। ठीक है, चलिए अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी फर्स्ट। एक कमानीदार तुला को समुद्र पल, समुद्र तल पर, है ना, आंशिक, सॉरी अंशाकित किया गया। अरे भैया बड़ी खतरनाक हो रही। खैर आगे बढ़ते हैं। इस तुला से किसी वस्तु को पृथ्वी तल से क्रमोत्तर बढ़ती ऊंचाइयों पर तौलने पर तुला द्वारा दर्शाया गया भार कैसा होगा? भाई ये कुछ नहीं कहना चाह रही, ये कह रहे हैं कि ये समुद्र तल पे हो आप, और अब इसके बाद आप क्या हो रहा है तो भैया ये आप ये टेरन ये हाइट पे बढ़ते चले गए, फिर यहां गए, फिर यहां गए, फिर यहां, मतलब समुद्र तल से ऊपर की तरफ जब तुला लेकर के जाएंगे तो समुद्र तल से जैसे जैसे हाइट बढ़ती जाती है, इस जी के मान में जो वेरिएशन होगा वही उसके भार के मान में वेरिएशन होगा, क्योंकि वेट इक्वल्स टू हम लोग तब से बात कर रहे हैं, ये क्या होता है भैया एम जी। अगर यहां पर, अगर यहां पर ये जो एम है ये तो हमेशा ही कांस्टेंट होता है, अगर यहां पे कोई वेरिएशन हो रहा है डब्ल्यू में तो वो किसके कारण होगा, जी के कारण। अब जैसे जैसे ऊपर की तरफ बढ़ते जाएंगे है ना। देखिए मास उतना ही है, W इक्वल्स टू क्या होना है, mg होना है। अब जैसे जैसे हाइट बढ़ाते जाएंगे, एल्टीट्यूड पे जैसे जैसे बढ़ते चले जाएंगे, जी के मान में क्या आती जाएगी, तो जी का जो मान है ये निरंतरतः कम होता चला जाएगा। अगर ये कम होता जाएगा तो इसका मतलब क्या है भाई, तो ये वेट भी घटता चला जाएगा, भार भी क्या होगा, कम होगा। तो समुद्र तल पे जितना वेट आता है उसको ही हम मानते हैं एवरेज रूप से करेक्ट वैल्यू। उसके ऊपर जितना बढ़ते जाते हैं एल्टीट्यूड पे, मेरे को जी के मान में कमी आएगी तो वेट भी कम होगा। और आप बोलोगे अच्छा तो ठीक है गहराई में उतर जाते हैं, अब गहराई में भी उतरोगे तो भी जी के मान में कमी ही आएगी और तब भी वेट कम होगा। एक और सवाल, अगर मैं कहता हूं कि जितना दूर पृथ्वी सतह से नीचे नीचे बढ़े हैं उतनी ही दूरी ऊपर अगर बढ़ेंगे तो D इक्वल्स टू होता है हमारा ट्वाइस ऑफ एच। मतलब अगर समान भार देखेंगे तो आप d डिस्टेंस बढ़िए, आप चार किलोमीटर नीचे डूबे, चार तो थोड़ा छोटा होगा, थोड़े बड़े वैल्यू लेते हैं, मैं कहता हूं चालीस किलोमीटर नीचे जाने पे जो आपको मिलना है वो ऊपर आने में आपके बीस किलोमीटर पे ही उतनी सी भार में कमी आपको मिलनी शुरू हो जाएगी। दुगने रेट से हाइट में कमी होती है भाई। चलिए आगे बढ़ते हैं। अच्छा इसका तो आंसर भी मिल गया आपको, चलो कोई बात नहीं। चंद्रमा पर वायुमंडल नहीं है, ऐसा क्यों है? तो देखिए ना, मैं इसके लिए आपको आंसर करता हूं। मैं कहता हूं कि ये जो गैसेस होती हैं उनका एक मीन टेम्परेचर पे एक वेलोसिटी होती है। मतलब ऐसा समझिए एक ता, माध्य तापीय वेग है उसका, यानी उसकी गैस की अपना एक वेलोसिटी है जिसके कारण वो रैंडमली मूव करते हैं, रैंडमली वो कहीं चल फिर सकते हैं। अब उनकी जो रैंडमनेस के लिए जो उनकी इंटरनल एनर्जी है, ऐसा कह लीजिए उसकी, या इंटरनल वेलोसिटी कह लीजिए, अगर किसी ग्रह पे, यह रहा ग्रह, यहां पर गैसेस अवेलेबल है। अब गैसेस अवेलेबल होने के लिए यहां पर जो स्किप वेलोसिटी होती है इस ग्रह की, ये हमेशा ही गैस की जो वेलोसिटी होगी उससे हमेशा कैसी होनी चाहिए, ज्यादा होनी चाहिए। जो हमारी स्किप वेलोसिटी है, पलायन वेग है, वो जो गैस की तापीय वेग है, माध्य तापीय वेग कह लीजिए, उससे हमेशा ज्यादा होना चाहिए, तो ये गैसेस रुकेंगी। अगर यही चीज हो गया कि वीई कम हो गया और ये वीजी ज्यादा हो गया, यानी इन गैसों का जो माध्य तापीय वेग है वो ज्यादा है हमारे पलायन वेग से, तो ये गैसें पलायन कर जाएगी, रहेगी नहीं। ऐसा कब होता है? जब प्लैनेट कैसा हो, छोटा ग्रह हो, उपग्रह हो, छोटा ग्रह हो, छोटा उपग्रह हो। जैसे चांद की बात करते हैं तो चांद क्या है भैया? चांद एक तरीके का उपग्रह है। तो छोटा ग्रह हो, छोटा उपग्रह हो, जहां पर एस्केप वेलोसिटी जो है वो कम है माध्य तापीय वेग से गैस के, तो गैसेस बाहर चली जाएंगी क्योंकि उनकी वेलोसिटी ज्यादा है। अब पृथ्वी पर क्यों है गैसेस? तो पृथ्वी पे गैसेस होने का, पृथ्वी के पर वायुमंडल होने का कारण है कि पृथ्वी पर यह एस्केप वेलोसिटी जो होती है वो 11.2 मीटर किलोमीटर पर सेकेंड, है ना, 11.2 किलोमीटर पर सेकेंड की होती है। अब पृथ्वी पर इतनी होती है। और गैसेस का जो माध्य तापीय वेग है, गैसेस का जो माध्य तापीय वेग है वो इससे कम है, ठीक है ना, 11.2 से कम है। अलग अलग गैसेस होंगी तो अलग अलग होगा, इसलिए मैं कोई न्यूमेरिक वैल्यू नहीं दे रहा हूं आपको कि भाई कितना कम है, लेकिन सभी गैसेस इससे क्या है, कम है। कम है इसी वजह से क्या होती है, वो बाहर नहीं जा पाती, ठीक है। जो कम है इनकी वेग तो क्या है, वो बाहर नहीं जा पाती, मतलब यहां पर एक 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 है ना, ऐसा कह सकते हैं एक वायुमंडल है। और सिर्फ पृथ्वी नहीं, ऐसी बहुत सारे ऐसे ग्रह हैं जहां पर उसका एक सघन वायुमंडल है। क्यों? क्योंकि अगर उन गैसों की जो माध्य तापीय वेग है उससे ज्यादा हुई उसके प्लैनेट की इसके वेलोसिटी, तो यही काम होगा। और इसके वेलोसिटी जैसा कि हमको पता ही होता है टू जी आर, जी में जी एम आ ही जाएगा और आर रेडियस है हमारे पास में। चलिए, तो यहां पर क्या है भाई, तो चंद्रमा पर जो पलायन वेग का मान है पृथ्वी के पलायन वेग से क्या है, कम है, इसीलिए चंद्रमा पर गैसेस नहीं है, चली गई, बाहर चली गई। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। 33 में कह रहे हैं निम्न में से सही कथन कौन सा है, इनमें से सब सही कथन कौन सा है। उपग्रह का कक्षीय वेग कक्ष के त्रिज्या के बढ़ने से बढ़ता है। आपको आंसर वैसे मिल चुका है कि भाई कक्षीय वेग जो होता है कक्ष की त्रिज्या के वर्गमूल के व्युत्क्रमानुपाती। कक्षीय वेग का कक्ष की त्रिज्या मतलब आर स्क्वायर जो होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, ठीक है ना, वन अपॉन, देखिए कक्षीय वेग, सॉरी सॉरी गलत लिख गया है ना, कक्षीय वेग मतलब v square is proportional to होता है one upon R square, v square is proportional to होता है वन अपॉन आर स्क्वायर, इसलिए ये डी ऑप्शन जो है वो बिल्कुल करेक्ट है। तो अब बढ़ते हैं हम जरा अगले क्वेश्चन नंबर 34 पर। चलिए तो आगे देख लेते हैं भाई, हमारा अगला सवाल है, और स्थिर लिफ्ट में भौतिक तुला से मापने पर किसी पिंड का द्रव्यमान m प्राप्त होता है। यदि लिफ्ट ए त्वरण से ऊपर जा रही हो तो उसका द्रव्यमान मापा जाएगा। क्या कह रहे हैं कि भाई अगर स्थिर लिफ्ट है, ठीक है, लिफ्ट जब ऐसा रुका हुआ तो इसमें हमने एक भौतिक तुला से, भौतिक तुला मतलब ऐसा वाला भाई कांटा है ना, इससे मैंने मापा तो भैया द्रव्यमान m प्राप्त होता है। यदि लिफ्ट ए त्वरण से ऊपर जा रही है तो उसका द्रव्यमान मापा जाएगा। देखिए उसका द्रव्यमान मापे जाने के लिए जब ये ऊपर की तरफ जा रहा हो तब क्या करेंगे भाई, तो मैं कहता हूं कि जरा देखिए वेट, वेट की अल्टीमेटली बात करें, वो भार की बात करना चाह रहे हैं, तो वेट इक्वल्स टू होता है mg, ठीक है, वेट इक्वल्स टू कितना होता है भैया mg। अब वेट जो है यहां पर mg जो है ऊपर की तरफ जब लिफ्ट जा रही है तो ये हो जाएगा हमारा क्या, m m a plus g, m a plus g. अब अगर ऊपर की तरफ तो वेट के लिए मैं क्या करता हूं, मैं कहता हूं कि दोनों तरफ अगर मैंने डिवाइड कर दिया तो weight is equals to G से डिवाइड कर देता हूं मैं, जी से डिवाइड कर देता हूं। तो वेट इक्वल्स टू क्या होता है भाई, mass into G M A plus G. मेरे को क्या ये मास कैलकुलेट करना है, तो ये मास कैलकुलेट करने के लिए क्या करना पड़ेगा, तो जी हटा देता हूं, जी से डिवाइड कर दीजिए, तो ये हो गया एम, इधर क्या बचेगा भाई, तो एम ए अपॉन में जी प्लस प्लस वन, ठीक है। ये अब मास कैलकुलेट करने का नया तरीका होगा, क्योंकि देखिए वेट तो सीधे वेइंग मशीन पे कैलकुलेट होगी, तो वेट नहीं बताना, वेट की सहायता से मुझे क्या बताना है, मास इसका कितना होगा। तो इसका मास कितना हो जाएगा भाई, M one plus A upon में जी। शायद ऑप्शन दिख रहा है, ऑप्शन नंबर बी। कारण क्या था भाई, क्योंकि ये ए त्वरण से लिफ्ट जो थी वो ऊपर जा रही थी, जब ऊपर की तरफ जा रहा है ए त्वरण से, तो मेरे लिए इस समय ए और जी दोनों क्या हो जाएंगे भाई, ऐड हो जाएंगे, जुड़ जाएंगे। आगे बढ़ता हूं मैं अगले सवाल की तरफ, सवाल नंबर 35। चंद्रमा का कक्षीय वेग कितना बढ़ने पर वह पृथ्वी का उपग्रह नहीं रहेगा? अब चंद्रमा का वेग कितना बढ़ा दें कि वह पृथ्वी का उपग्रह ना रहे, तो पृथ्वी का उपग्रह नहीं रहने के लिए क्या करना होगा, देखिए यदि चंद्रमा का वेग, ऐसा समझ लीजिए, चंद्रमा का वेग पृथ्वी के, पृथ्वी के क्या भाई, तो पलायन वेग के बराबर कर दीजिए, पृथ्वी के पलायन वेग के बराबर हो जाए, पलायन वेग के बराबर हो जाए, तो देखिए ना, चंद्रमा मतलब वी ऑर्बिटल वेलोसिटी की बात कर रहे हैं, और वी ऑर्बिटल मतलब क्या भाई, चंद्रमा का कक्षीय चाल या कक्षीय वेग कह लीजिए। और इसी तरीके से वीई को हम क्या कहते हैं, पलायन वेग। होता कितना है भाई, तो V not, sorry V E जो होती है, इसके वेलोसिटी जो होती है वो होती है under root of two G R, और ऑर्बिटल वेलोसिटी होता है भाई under root of G R. अगर मैंने इन दोनों को सॉल्व करना चाहा तो मुझे क्या मिलेगा, तो देखिए ना, V E equals to under root of two into under root of G R. अब भैया under root of G R क्या है, वी नॉट, वी ऑर्बिटल, तो under root two times of V orbital. तो कितना गुणा बढ़ा दिया भाई, तो ये दिख रहा है रूट टू टाइम्स। अगर मैंने रूट टू टाइम्स बढ़ा दिया तो वो क्या करेगा, चंद्रमा अपना कक्षीय वेग, कक्षीय चाल छोड़ करके पलायन कर जाएगा, परमानेंटली बाहर चला जाएगा। तो option number B is the correct one, पैंतीसवें का ऑप्शन बी सही है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं हम क्वेश्चन नंबर 36 पे।
यहां कह रहे हैं कि एक ग्रह की त्रिज्या पृथ्वी की त्रिज्या से दो गुनी है। एक ग्रह है, एक प्लैनेट है जिसकी जो त्रिज्या है वह पृथ्वी की त्रिज्या से, मतलब आरपी जो है, ठीक है ना, पृथ्वी की त्रिज्या से दो गुनी है, मतलब ट्वाइस ऑफ आर ई है, ठीक। यह ग्रह तथा पृथ्वी दोनों का घनत्व समान है। यदि ग्रह और पृथ्वी पर पलायन वेग वीपी और वीई है तो वीपी और वीई में क्या संबंध होगा? ये देखिए आरपी गिवन है ट्वाइस ऑफ आरई, ठीक है, तो मतलब आरपी अपॉन में आरई कितना हो जाएगा भाई, ये अपॉन में आरई ट्वाइस। अब पलायन वेग की अगर हम बात करते हैं, ठीक है ना, तो पलायन वेग होता कितना है भाई, तो पलायन वेग है हमारा, देखिए VE इक्वल्स टू, यहां पर घनत्व तो दोनों का समान कह दिया, तो VE इक्वल्स टू जो होता है ये होता है अंडर रूट टू जी आर। अगर घनत्व तो समान है तो क्या होगा, G इक्वल्स टू होता है भैया G M, G M upon R square. तो ये जी एम की अगर वैल्यू की बात करें तो G four by three pi R cube upon में आर स्क्वायर इंटू रो, ये खत्म हो गया, तो ये क्या है भाई four by three pi G R rho. अब यहां पे त्रिज्या में रिलेशनशिप तो हमें मिल ही जाएगा, ये रखा है फॉर्म, तो बचा कौन भाई, तो रो जो है वो कांस्टेंट है, रो जो है वो कैसा है, कांस्टेंट है। अगर रो कांस्टेंट है, जी कांस्टेंट है, तो जो बचा ले दे करके वो बचा क्या भाई, तो वो बचा है हमारा वीई जो है अंडर रूट ऑफ आर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, यानी ये जी और आर कांस्टेंट हो गया, तो वीई जो है ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है किसके, तो अंडर रूट ऑफ आर के। अब इसके वेलोसिटी अगर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो गई, इसके वेलोसिटी यहां पर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो गई, तो ऐसा कह सकता हूं मैं क्या कि ये पूरा ही टर्म, ठीक है, वीपी अपॉन वीई, ठीक है, वीपी अपॉन वीई ये किसके बराबर हो जाएगा भाई, तो ये हो जाएगा हमारा आरपी अपॉन में आरई के। अब आरपी अपॉन आरई कितना है, ट्वाइस, आरपी अपॉन आरई कितना है, ट्वाइस, तो वीपी अपॉन वीई कितना हो जाएगा भैया, ट्वाइस, मतलब VP equals to twice of VE, खत्म, ठीक है, VP equals to twice of VE. क्या करा, ये वीई प्रोपोर्शनल टू आर था और एक यहां पर भी आर मिल रहा है किसका, जी वाला, तो ये एक और आर मिला, अल्टीमेटली ये कितना मिल गया भाई, तो V proportional to under root of R square के, V प्रोपोर्शनल टू क्या मिल जाएगा, आर। अगर ये V प्रोपोर्शनल टू आर है, इसका मतलब मेरे को मिल गया VP ट्वाइस ऑफ वीई के, यानी वहां पर जो पलायन वेग होगा उस प्लैनेट पे वो पृथ्वी के पलायन वेग के जस्ट डबल होगा।
आरपी जब ट्वाइस है आर ई के तो सीधी बात है वीपी भी जो होगा वो ट्वाइस ऑफ होगा किसके, वीई के। ठीक है, चलिए, मतलब त्रिज्या से सीधे सीधे दिख रहा है कि समानुपाती है, तो ये रिलेशंस आपको अभी और काम आने वाले हैं। ठीक है, ये रिलेशंस अभी आपको और काम आने वाले हैं, क्योंकि ये रिलेशंस अगर एक बार याद हो गए तो सीधे टू द पॉइंट आप क्वेश्चन टिक कर सकते हैं। आगे बढ़ता हूं, क्वेश्चन नंबर 37, पृथ्वी के एक उपग्रह एस की कक्षीय त्रिज्या एक दूरसंचार उपग्रह सी की कक्षीय त्रिज्या की चार गुनी है, परिक्रमण काल कितना होगा? देखिए यहां पर कहते हैं एस की कक्षीय त्रिज्या दूरसंचार उपग्रह सी की कक्षीय त्रिज्या से चार गुनी है, तो कक्षीय त्रिज्या है ना, कक्षीय त्रिज्या और जो इसका परिभ्रमण काल है उनके बीच में रिलेशन देख लेते हैं। तो कक्षीय त्रिज्या और परिभ्रमण काल में देखिए, कक्षीय त्रिज्या तथा परिभ्रमण काल, इनके बीच में अगर कह रहे हैं कि एस की कक्षीय त्रिज्या एक दूरसंचार उपग्रह की कक्षीय त्रिज्या की चार गुनी है, मतलब कक्षीय त्रिज्या आर एस बराबर है four times of R C के, मतलब R S upon R C जो है वो उसकी वैल्यू कितनी है भाई, फोर। और हमें पता है कि R square is directly proportional होता है टी क्यूब के, किसके, टी क्यूब के। तो मैं कहता हूं R S upon R C का जो स्क्वायर होगा, ठीक है ना, ये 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 जो हो जाएगा बराबर हो जाएगा टी एस अपॉन टीपी के क्यूब के। ठीक है, तो R S upon R C की अगर वैल्यू देखी जाए, R C R S upon R C की वैल्यू, तो आर ये हो गया फोर, ठीक है, फोर का स्क्वायर इधर क्यूब है, अगर इधर से स्क्वायर से square upon T S upon TP का हो गया ये क्यूब, अगर ये इसको लिखूं तो ये थर्ड रूट ऑफ फोर होगा, मतलब एक रूट बच जाएगा, यानी ये कितना बच जाएगा भाई, तो अगर इसको फोर को लिखूं है ना, तो फोर हो जाएगा मेरा टू का स्क्वायर, मतलब टू की पावर फोर, ये हो जाएगा टी एस अपॉन में टीपी का क्यूब। ठीक है, कितना हो गया ये टी एस अपॉन में टीपी का क्यूब। तो फाइनली अगर यहां पर मैं ले लेता हूं कि ये जो है आ, एक उपग्रह है, दूरसंचार उपग्रह है, मतलब इसके इसकी जो टाइमिंग होगी वो कितनी होगी भैया, ये हो जाएगी हमारी चौबीस तीन, चौबीस घंटे, एक चौबीस घंटे में ये दूरसंचार करता है, कंप्लीट रोटेशन लगा लेता है। T P upon T C है, सॉरी ये टी सी है, ये टी सी है भाई, ये T S upon T C, क्या कब से प्लेनेट प्लेनेट ही चल रहा है तो वही चले जा रहा है, ये टी सी है। तो ये फाइनली मेरे को जो मिल जाएगा वो क्या मिलेगा भाई, तो टी, काम करता हूं मैं और थोड़ा सा सिंप्लीफाइड रखता हूं, और थोड़ा सा सिंप्लीफाइड रखते हैं, इसको फोर ही रखते हैं, टू ही रखते हैं। तो मैं कहता हूं टी एस अपॉन में टी सी बराबर ये फोर की पावर कितना हो जाएगा भाई, तो टू अपॉन में थ्री। अब टी सी की जो वैल्यू है वो 24 घंटे, तो T S is equals to, T S is equals to four into two by three into twenty four hours. अब चार की पावर दो के हिसाब से अगर इसको कर लेंगे तो ये अल्टीमेटली बचेगा कितना, तो ये हो जाएगा हमारा आठ इंटू चौबीस घंटे। ये कितना हो जाएगा, फोर के पावर टू अपॉन थ्री, मतलब ये कितना हो जाएगा आठ, आठ इंटू चौबीस। अब चौबीस आठ है अगर करते हैं तो कितने दिन हो जाएगा भाई, तो चौबीस, मेरे हिसाब से ये चौबीस इंटू आठ घंटे, ये अल्टीमेटली घंटा ही आ रहा है, चौबीस इंटू आठ घंटे करते हैं तो आठ चौके बत्तीस, आठ चौके बत्तीस, दो हासिल तीन, आठ आठ दूनी सोलह, सोलह और तीन, ठीक है, सोलह और तीन उन्नीस, एक सौ बानवे घंटे हो जाएंगे। कितने हो जाएंगे, एक सौ बानवे घंटे। एक सौ बानवे घंटे का मतलब क्या हो गया, ये अल्टीमेटली हो जाएगा हमारा आठ दिन, है ना। ये चौबीस घंटे एक दिन के बराबर ही तो है, तो एक सीधे सीधे भी लगा सकते हैं कितना, आठ दिन, आठ दिन में वो कंप्लीट करेगा। ठीक, चलिए तो ये हो गया हमारा बी ऑप्शन सैंतीसवें का बी। अगले सवाल पे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी एट। एक कमानीदार तुला को समुद्र तल पर अंशांकित किया गया है, इस तुला को पृथ्वी तल से क्रमोत्तर, ये तो आई थिंक अपन ने बात कर लिया है ना। अगर दर्शाया जाए तो दर्शाया गया भार निरंतर रूप से क्या होता जाएगा, घटता चला जाएगा। ये जैसे जैसे हाइट पे आप बढ़ते चले जाएंगे ये निरंतर रूप से क्या होता जाएगा, घटता चला जाएगा। अभी हम लोगों ने इसको डिस्कस करा हुआ, क्योंकि जी के मान में वेरिएशन होता है हाइट के साथ, हाइट के साथ जी का मान कम होते जाता है। आगे बढ़ते हैं। किसी उपग्रह की पृथ्वी से ऊंचाई पृथ्वी की त्रिज्या आर की तुलना में नगण्य है, उसका कक्षीय वेग कितना होगा। कह रहे हैं कि उपग्रह की पृथ्वी से ऊंचाई, पृथ्वी की त्रिज्या मतलब एच जो है वो much much less than R है, तो कक्षीय वेग कितना होगा। तो कक्षीय वेग जो होता है भाई, कक्षीय वेग के लिए अगर मैं कहता हूं, इसके लिए जो कक्षीय वेग के लिए जो फॉर्मूला होता है, ठीक है ना, कक्षीय वेग के लिए अगर मैं बात करता हूं, ऑर्बिटल वेलोसिटी की मैं बात करूं तो ऑर्बिटल वेलोसिटी मेरा जो होता है भाई, है ना, G M upon R plus H, ठीक है, कितना हो जाएगा G M upon R plus H.
Under root of G M upon R plus H. अब क्या करना है, यहाँ पर एच बहुत बहुत छोटा है तो ये अल्टीमेटली कितना हो गया, जी एम, जी एम अपॉन में आर, क्योंकि एच जो है much much greater than R, तो एच को मैंने मान लिया नगण्य। अगर ये नगण्य हो गया तो एच तो खत्म हो गया, मतलब वी नॉट की वैल्यू हो गई जी एम अपॉन में R, under root of G M upon में आर, ठीक है। तो ये है हमारे पास में जी एम अपॉन आर. थोड़ी सी और मेहनत करनी पड़ेगी भाई, जी एम अपॉन आर के टर्म में तो यहाँ कुछ दिया ही नहीं है, तो मैं कहता हूं कि एक काम कर लेता हूं ना, इस जी एम को थोड़ी सी और मेहनत करके ले आता हूं, चूंकि स्मॉल जी जो होता है वो होता है जी एम अपॉन में आर स्क्वायर. अब यहाँ पे जी एम अपॉन आर है, तो जी एम अपॉन आर अगर लिखना चाहते हैं तो ये G R is equals to G M upon R रह जाएगा। एक आर को ही छोड़िए, एक आर को इधर मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो लेट्स सी, ये हो गया G M upon R, G M upon R की जगह पे क्या रख देंगे, जी आर, तो under root of G R, V naught जो होता है ये under root of G R, orbital velocity जो है under root of G R, ये हो गया हमारा फाइनल आंसर, ठीक है ना। अभी हम लोगों ने ये देखा भी था कि एस्केप वेलोसिटी होता है under root of two G R और ऑर्बिटल वेलोसिटी होता है under root of G R, तो डायरेक्ट भी लगा सकते हैं, ऐसा सच कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। चलिए option number D is the correct one. अगले सवाल पे बढ़ता हूं, क्वेश्चन नंबर 40। निम्नलिखित में से सही कथन एक उप, आ, सही कथन है क्या भाई? एक उपग्रह में घूमने वाले अंतरिक्ष यात्री की भारहीनता की स्थिति है, क्यों? शून्य जी की स्थिति, कोई गुरुत्व नहीं होने की स्थिति, शून्य द्रव्यमान होने की स्थिति, मुक्त रूप से गिरने की स्थिति। तो ये अल्टीमेटली अगर देखा जाए वहां पे तो जी का मान होने का, देखिए जो द्रव्यमान है ये तो कभी शून्य होगा नहीं, वो इसलिए होता है क्योंकि वो फ्री फॉल कर रहा है हमेशा। ये जो है ना भारहीनता उपग्रह में होने का मतलब क्या है, वो हमेशा फ्री फॉल कर रहा है। फ्री फॉल मतलब क्या होता है भाई कि वो गिर रहा है हमेशा, वो गिर रहा है हमेशा, इसी कारण से उसमें जो होता है वो भारहीनता का अनुभव होता है। यानी W इक्वल्स टू एम जी तो होता है उसके अंदर चलेगा, लेकिन ये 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 देखिए अंतरिक्ष यात्री इसके अंदर में बैठा है तो ये हमेशा ही नीचे की तरफ गिर रहा है, वो भी किसकी वजह से, mg की वजह से। तो जो मुझे भार महसूस होती है, भार एक रिएक्शन फोर्स है। भार कैसा होगा, रिएक्शन, मतलब अगर इस सतह पे ऊपर की तरफ में जो रिएक्शन लगेगा इस mg के कारण, इसको कहता हूं मैं भार। जो रिएक्शन होता है उसको कहता हूं भार। अगर यहां पर रिएक्शन करने वाला कोई नहीं है, ये पूरा का पूरा पैनल ही नीचे की तरफ गिरे चला जा रहा है वैसी mg से, तो ये तो उसको भार महसूस ही नहीं हो रहा ना, तो इसी वजह से उसको भारहीनता का अनुभव होता है। देखिए गुरुत्व तो है तभी वो गिर रहा है, तो ये तो खत्म। जी नहीं है भैया, इसकी वैल्यू जी नहीं, इसकी वैल्यू होगी कुछ ना कुछ। अगर पृथ्वी की बात करूं तो इसकी वैल्यू 9.8 तो है। अच्छा, शून्य द्रव्यमान होने की स्थिति नहीं, द्रव्यमान तो कभी जीरो होता ही नहीं है, एम नेवर बी जीरो, द्रव्यमान कभी जीरो नहीं होगा। द्रव्यमान जीरो होने का मतलब वहां पर कोई वस्तु एग्जिस्ट ही नहीं कर रही। चलिए अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। एक लड़का जिसकी संगति 40 किलोग्राम है, मास की बात कर रहे हैं, एक लिफ्ट में खड़ा है, इसके पैरों द्वारा अनुभव किया गया बल सर्वाधिक होगा जब lift G equals to 9.8 metre per second से स्थिर खड़ा है तो, तो उसका जो 40 किलोग्राम है वही महसूस होगा, और अगर वो नीचे जाएगा, लिफ्ट अगर नीचे जाएगा तो उसको क्या होगा भाई, भारहीनता का अनुभव होगा, ठीक है ना। फॉल करेंगे तो भारहीनता होगा, क्या होगा भाई उस केस में उसको देखने को मिलेगा कि वो जो है G माइनस ए का एसेलरेशन देख रहा है, लेकिन जब ऊपर जाएगा तो G प्लस ए का एसेलरेशन देखेगा जब ऊपर की तरफ जाएगा। तो ये अल्टीमेटली क्या समझ में आता है भाई, नीचे की ओर ना, नीचे की ओर ना, ऊपर की ओर जब 4 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर के त्वरण से चलेगा तब उससे ज्यादा अनुभव होगा। अभी हम लोगों ने मास के लिए निकाला भी कि m equals to m A upon G plus one, ये होगा ऊपर जाते समय, और नीचे आते समय यही हो जाएगा ए जी माइनस वन। नीचे आते समय कम अनुभव होगा, ऊपर जाते समय ज्यादा का अनुभव होगा। तो क्या होगा इसका आंसर भाई, सबसे ज्यादा उसको पैरों पे होगा महसूस जब लेफ्ट किधर जा रही होगी, ऊपर जा रही होगी। तभी तो हम जो वो, वो जायंट व्हील जो होता है ना, वो झूला जो चरखी कहते हैं अपन, है ना, चकरी चकरी चरखी जो बोले, उसमें जब ऊपर जा रहे होते हैं तो बड़ा मजा आता है ना, बड़ी हैवीनेस फील होती है, क्योंकि चेयर पे जहां पे ऐसा बैठ करके आप जा रहे हो ना, ये, ये, ये ऐसी कुर्सी, यहां पे, यहां पे ये भाई साहब, ये भाई साहब बैठे हैं, तो इनको सबसे ज्यादा, सबसे ज्यादा रिएक्शन कब मिलेगा, जब ये ऊपर की तरफ जा रही हो, क्योंकि आपके ऊपर काम करने वाला जो गुरुत्वीय बल है वो किधर खींच रही है, आपको नीचे की तरफ खींच रही। तो ये अगर ऊपर की तरफ जब जा रहा है तो आपको ज्यादा फोर्स महसूस हो रहा है, मतलब आपको उस समय ज्यादा भार का महसूस होगा। और जब नीचे की तरफ आती है ना जायंट व्हील, तो बड़ी गुदगुदी सी मचती है। वो गुदगुदी सी इसलिए मचती है क्योंकि आपके ब्रेन को आपका एक वेट कंसिडर करने की आदत है। अब नीचे आ रहे हैं तो उसके वेट में कमी आ रही है, कमी आ रही है तो बड़ा ही उसको गुदगुदी सा महसूस हो रहा है। ठीक, चलिए अगले सवाल पे आते हैं। अगला सवाल है, किसी वस्तु का पृथ्वी से पलायन वेग निर्भर करता है, पृथ्वी की संगति m, इसका माध्य घनत्व रो, इसकी त्रिज्या आर तथा गुरुत्वीय नियतांक जी, अतः पलायन वेग का जो सूत्र होगा वो क्या होगा। ठीक है, तो पलायन वेग का जो सूत्र, अच्छा सीधे सीधे पलायन वेग का सूत्र ही मांग रहे हैं तो इसमें कुछ सॉल्व करने की जरूरत है ही नहीं, डायरेक्ट हम लगा देते हैं भैया क्या है इसका सूत्र, डी है ना, v equals to under root of two G M upon R square, under root of two G M upon R square, ये होता है भैया क्या हमारा पलायन वेग। इसी को जब हम पृथ्वी के मतलब G M upon R square को हम कंप्लीट कर लेते हैं, ठीक है, किससे, स्मॉल जी से रिप्लेसमेंट करते हैं, तो अंडर रूट ऑफ यही होता है v equals to under root of two G R. चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से सही कथन है क्या, तुल्यकाली उपग्रह की कक्षा की त्रिज्या निर्भर। तुल्यकाली का मतलब क्या होता है भाई, जो पृथ्वी के तुल्य आवर्तकाल रखती है, ऐसा कह सकते हैं। मतलब जो पृथ्वी के साथ ही घूमते हैं, ऐसा कह सकते हैं। मतलब जियोसिंक्रोनस टाइप है। जियोसिंक्रोनस मतलब पृथ्वी अपनी अपनी एक्सिस पे क्या करती है भाई, तो अपनी एक्सिस पर वो 24 घंटे में एक रोटेशन कंप्लीट कर लेती है। तो ये भी क्या करते हैं, पृथ्वी के परितः 24 घंटे में एक बार घूम जाते हैं। तो देखिए ना, ये यहाँ पे और ये यहाँ पे जियोसिंक्रोनस सैटेलाइट, ये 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 देखिए, ये जितने का कोणीय वेग चल रहा है ये भी उतने की कोणीय वेग से चल रहा है, तो दोनों सेम ही लगेंगे ना एक दूसरे के साथ में, स्थायित्व की स्थिति में दिखते हैं, इसलिए इसको आ, क्या कहते हैं, जियोसिंक्रोनस टाइप कहते हैं, जियो स्टेशनरी भी कहते हैं। चलिए जरा देखिए, कह रहे हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है, तुल्यकाली उपग्रह कक्षा की त्रिज्या निर्भर करती है उपग्रह के द्रव्यमान, इसका आवर्तकाल तथा गुरुत्वीय नियतांक पर, उपग्रह का द्रव्यमान पृथ्वी का द्रव्यमान तथा गुरुत्वीय नियतांक पर, या पृथ्वी का द्रव्यमान उपग्रह का द्रव्यमान और उपग्रह के आवर्तकाल और गुरुत्वीय नियतांक पर, या आखिरी ऑप्शन है जो हमारा डी ऑप्शन है, वो कह रहे हैं भाई पृथ्वी का द्रव्यमान उपग्रह के आवर्तकाल और गुरुत्वीय नियतांक पर। तो भैया ऑप्शन डी है इसका सही। क्या? पृथ्वी का द्रव्यमान, उपग्रह का आवर्तकाल और गुरुत्वीय नियतांक, इसके ऊपर इसका मान जो है वो निर्भर करता है। ठीक है, तो ये हो जाता है भाई हमारा डी ऑप्शन इन चारों पांचों चारों ऑप्शन में से करेक्ट। अगले सवाल पे बढ़ता हूं। अगला सवाल है हमारा क्वेश्चन नंबर 44। एक उपग्रह पृथ्वी के चारों ओर वी चाल वी से त्रिज्या आर के वृत्तीय कक्ष में परिक्रमा कर रहा है। ठीक है, यदि कक्षीय त्रिज्या को, है ना, कक्षीय त्रिज्या को एक परसेंट से कम कर दिया जाए, क्या करना है भाई यहां पर, कक्षीय त्रिज्या को एक परसेंट से कम कर दिया जाए तो उपग्रह की चाल पर क्या असर पड़ने वाला है, उपग्रह की चाल में क्या होने वाली है। तो उपग्रह की कक्षीय चाल होती कितनी है भाई, पहले इसकी बात करें, फिर त्रिज्या के रिस्पेक्ट में रिलेशन निकाल लेते हैं। तो मैं कहता हूं कि उपग्रह की जो कक्षीय चाल होती है, v जो होता है, है ना, ऑर्बिटल वेलोसिटी जो होती है, ये होती है under root of G M upon R plus H. ठीक है, वी ओ कह लेता हूं, ये होता है under root of G M upon R plus H. अब क्या करें, मैं कहता हूं कि ये जो है आर प्लस एच जो रहता है इसको हम कह लेते हैं स्मॉल are. तो फाइनली we orbital कितना निकलूंगा, मैं लिख लूंगा under root of G M upon में आर. अब देखिए ना, जी और एम तो कांस्टेंट रहने वाला है। एक उपग्रह पृथ्वी के चारों ओर वी चाल वी से त्रिज्या आर के वृत्तीय कक्ष में परिक्रमा कर रहा है, त्रिज्या आर ठीक है, तो भैया इसमें मास का तो कोई लेन देन ही नहीं है, चूंकि जी और एम स्थिरांक है, कांस्टेंट है, तो इसका सीधा मतलब हो गया कि ये जो we not है, ऑर्बिटल वेलोसिटी जो होती है वो होती है one upon under root of R. अब सवाल ये है, यहां पर दिया गया ऑर्बिटल वेलोसिटी क्या, वी, तो मैं लिख लेता हूं v, v proportional to one upon under root of R हो गया। अब कहना है यदि कक्षीय त्रिज्या को एक परसेंट से कम कर दिया, तो भाई मैं आ, ऐसा लिख लूं कि अगर v वी वन कह लेता हूं इसको, वी टू इसको कहता हूं। तो वी टू कितना हो जाएगा भाई, तो ये वी टू जो हो जाएगा वो एक परसेंट से कम करना है, यानी अंडर रूट ऑफ, ऐसा लिख लेता हूं, under root of one upon R minus एक percent of one upon R. ठीक है, तो एक काम करते हैं, मैं लिख लेता हूं V two upon V one की वैल्यू। तो V two upon V one सबको एक ही अंडर रूट के अंदर डाल देता हूं, सब तो रूट में ही चलने वाला है। तो ये हो जाएगा हमारा क्या भाई, तो under root of R one अगर दिख रहा है यहां पर, तो सीधा सिंपल सा मतलब है कि इसको मैं लिख लेता हूं R two minus R one, sorry inverse है, तो आर वन अपॉन में आर वन अपॉन में आर टू। अब देखिए आर वन की वैल्यू जो है वो तो एज इट इज रहेगी, इस आर वन में कोई छेड़ नहीं है। आर टू की जो वैल्यू है इसको एक परसेंट से कम कर दिया, एक परसेंट से कम करेंगे तो ये हो जाएगा R two minus one percent of R two. तो मतलब मैं कह लेता हूं आर टू गुणे एक बटा में सौ, ये हो जाएगी इसकी वैल्यू। तो we two upon में वी वन जो चल रहा है इसको अगर मैं सॉल्व करूं तो भैया ये आर टू जो है, है ना, आर वन में से एक परसेंट कम हो रही है, तो आर टू की वैल्यू, सॉरी ये आर वन में से ही एक परसेंट कम हो रही है ना, तो R one minus R one का एक परसेंट। यहाँ पे इसको, इसको इस फॉर्म में भी लिख देता हूं, मैं कहता हूं आर टू जो है वो आर वन में से एक परसेंट कम करके बनाए, R one minus R one का एक परसेंट, है ना। तो ये हमारा फॉर्म बन जाएगा आर टू के लिए। जो फॉर्मूला तो सेम ही रहने वाला है कि भैया V two proportional to one upon under root of R two, अगर ये आर वन है तो आर वन, आर टू है तो आर टू। रेसिप्रोकल है मतलब V two upon V one करेंगे तो ये आर वन ऊपर चला जाएगा और आर टू नीचे आ जाएगा। अब यहां पर हमारे पास में ये जो फॉर्म बना है इसके अकॉर्डिंगली मैं चाहूं तो क्या कर सकता हूं, तो ये देखिए ना आर वन ऐसे ही रखिए, यहां से आर वन को कॉमन करेंगे तो one minus one upon hundred बचेगा, आर वन से आर वन कट गया, तो फाइनली ये क्या बचेगा one upon one minus one upon hundred की पावर वन अपॉन टू। और फर्दर लिखते हैं V two upon V one ही चल रहा है, इसको ऊपर ले चलिए तो one minus one upon hundred की पावर बचेगा one minus one upon two. ऐसे पावर्स जितनी बार आते हैं ये एक बाइनोमियल एक्सप्रेशन है जहां पर one minus x to the power minus n हो तो ये फॉर्म होता है one minus minus of n, इसको माइनस के प्लस ही रख लीजिए, x to the power n तो वन माइनस एन एक्स हो जाता है, इसका form one minus n x हो जाता है। कब? तो यहां पे ध्यान रहे ये x जो होता है ये वन से छोटा होना चाहिए, कंडीशन क्या है, x जो है वन से छोटा होना चाहिए। तो यहां पे वन अपॉन हंड्रेड है मतलब ये छोटा ही है, पावर में माइनस वन अपॉन टू है, तो ये माइनस वन अपॉन टू जब नीचे आएगा तो वन माइनस और ये minus one upon two, minus one upon two into one upon hundred, तो ये फाइनली कितना बन गया भाई, तो ये, ये, ये हमारा बन जाएगा V two upon V one Is equals to is equals to one plus, ये हो जाता है minus minus plus one upon two hundred. One plus कितना हो गया? टू हंड्रेड। या फिर इसी को अगर परसेंटेज वैल्यू में ही लिखना है तो इसको ऐसा ना लिखते हुए ऐसा ही लिख लीजिए, वन प्लस वन अपॉन में टू इंटू वन अपॉन में हंड्रेड। फर्दर अगर वन अपॉन टू को लिखेंगे तो इसको लिख सकते हैं one plus point five upon में हंड्रेड। इसको ऐसा भी तो लिख सकते हैं कि one plus zero point five percent, one upon hundred को फिर से परसेंट में लिख दिया तो कितना की बढ़ोतरी हो गई भाई? तो आपको दिख रहा है वन प्लस, आपको क्या दिख रहा है? V two is equals to one plus zero point five percent of V one. तो मतलब ये we one में पॉइंट फाइव परसेंट की क्या हो गई? बढ़ोतरी। आगे से देख लीजिए, इसको ओपन कर दिए तो V naught plus V naught का जीरो पॉइंट, सॉरी वन है भाई, वी वन का zero point five percent, V one plus V one का जीरो पॉइंट फाइव परसेंट, इसके अंदर में इसकी बढ़ोतरी हो गई। तो यहां पर सीधे सिंपली दिख रहा है B point zero point five percent है ना, पॉइंट फाइव परसेंट की यहां पर बढ़ोतरी हमको देखने को मिल जाएगी। ठीक है, चलेगा यहां तक। ठीक है, बढ़ते हम अपने अगले सवाल पे, क्वेश्चन नंबर फोर्टी फिफ्थ में, है ना। एक बार क्रॉस वेरीफाई तो कर ले, क्रॉस वेरीफाई कर लिया, बिल्कुल सही है। बढ़ते अपने अगले सवाल क्वेश्चन नंबर फोर्टी फिफ्थ में, कहने कृत्रिम उपग्रह के कक्ष में रेखीय चाल निर्भर नहीं करती है, किसके ऊपर? कृत्रिम उपग्रह के कक्ष में रेखीय चाल निर्भर नहीं करती, पृथ्वी के द्रव्यमान पर, उपग्रह के द्रव्यमान पर, पृथ्वी की त्रिज्या पर, या फिर गुरुत्वीय त्वरण पर। तो कृत्रिम रेखीय चाल की बात कर रहे हैं, ठीक है ना, किसकी बात कर रहे हैं? रेखीय चाल की। तो रेखीय चाल भैया निर्भर नहीं करती है उपग्रह के द्रव्यमान पे, ठीक है। रेखीय चाल हमारा जो है ये उपग्रह जो हमारा होगा उसके द्रव्यमान पे ये बिल्कुल भी निर्भर नहीं करती, क्योंकि वी ऑर्बिटल जो होता है, वी ऑर्बिटल अभी जस्ट हम लोग जो देख करके आ रहे हैं क्या है भाई, जीएम अपॉन में आर है। मतलब अगर इसको लिखूं भी तो जीएम अपॉन में आर प्लस एच है। तो यहां पे एक पॉइंट समझिए, पृथ्वी के द्रव्यमान तो बिल्कुल भैया ये एम पर निर्भरता है, पृथ्वी की त्रिज्या तो हाँ भाई ये आर पर निर्भरता है, गुरुत्वीय त्वरण तो ये जीएम अपॉन आर को ऐसा भी लिखा जा सकता है under root of G R. अगर ये पृथ्वी के सतह के बहुत ज्यादा नजदीक होता तो ये क्या होता भाई जी आर, तो ये जी पर भी तो निर्भर कर रहा है। तो इसका मतलब है कि भैया यहां पर जो द्रव्यमान है, किसका द्रव्यमान, तो जो हमारा कृत्रिम उपग्रह है उसके द्रव्यमान पर निर्भर नहीं करता, कृत्रिम उपग्रह के द्रव्यमान पर निर्भरता नहीं है। मतलब एक भारी उपग्रह होगा तब भी कक्षीय चाल उतना ही होगा जितना कि एक छोटा उपग्रह होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं।
46 में कह रहे हैं कि m द्रव्यमान का एक उपग्रह पृथ्वी जिसके द्रव्यमान m के चारों ओर r त्रिज्या की कक्ष के केंद्र के परितः उपग्रह का कोणीय संवेग कितना होगा। कोणीय संवेग की बात करें भाई, है ना, थोड़ा सा चैप्टर पिछला वाला जो है वहां से भी कुछ कुछ चीजें रेफर करनी पड़ेगी। कोणीय संवेग की हम जब बात करते हैं तो हमने डिस्कस किया था वहां पर L से डिनोट करते हैं और ये होता कितना है, तो होता है एमवीआर। अब यहां पे कह रहे हैं कि एम द्रव्यमान के उपग्रह पृथ्वी के चारों ओर आर त्रिज्या के कक्ष में घूर्णी गति कर, तो मतलब एक पॉइंट है कि अगर कभी घूर्णी गति ये कर रहा है तो उस पर लगने वाला अभिकेंद्रीय बल, जब वो घूम रहा है तो उसके ऊपर लगने वाला जो अभिकेंद्रीय बल होगा उसके ऊपर लगने वाले हमारे गुरुत्वीय बल के मान के बराबर होगा, है ना। अभिकेंद्रीय बल किसके बराबर होगा भाई, तो ये गुरुत्वीय बल के बराबर होगा। अब उस पिंड पर लगने वाला अभिकेंद्रीय बल कितना होता है, तो ये हाफ एम वी स्क्वायर होता है, है ना, half M V square R, ठीक है। ये कितना हो जाएगा, half M V square R, sorry M V square upon R भाई, है ना, हाफ वो तो काइनेटिक एनर्जी होती है, ठीक है, M V square upon R. और गुरुत्वीय बल कितना होता है भाई, तो ये होता है G M M upon upon R square. अब यहां से कुछ कट रहा है, ये एम एम कट गया, तो ये हो गया भाई वी स्क्वायर अपॉन में R is equals to G M upon. अच्छा एक काम करते हैं और, और एक छोटू सा काम, इस आर से एक आर को और काट लेते हैं, तो ये V square is equals to, लेकिन मैं क्यों कर रहा हूं, मैं ऐसा क्यों कर रहा हूं भाई, रुक जाओ, M V square equals to G M M upon में आर। मेरे को ये एम वी आर बनाना ही है, तो मैं काटूं क्यों इस एम को, काट दूंगा तो दिक्कत होगी, नहीं काटता हूं मैं इस एम को, है ना, नहीं काटते, ठीक है। अपॉन में होता भैया आर और ये होता है आर स्क्वायर, तो ये एक आर से एक आर तो कैंसिल हो गया, मतलब ये M V square is equals to बन गया जी एम एम। अच्छा क्यों ना मुझे चाहिए ना एल, एल बनाना है ना भाई, एम वी आर करना है, तो एम वी आर करने के लिए मैं एक छोटू सा काम कर लेता हूं। मैं कहता हूं कि इधर साइड में वी तो स्क्वायर के फॉर्म में है, अगर एम आर का इधर मैं मल्टीप्लाई कर दिया तो आप कहोगे इधर भी करना पड़ेगा, तो कर दो, दोनों तरफ एम आर का मल्टीप्लाई कर दो, कोई इतराज नहीं होगा। इवन मैं तो कहता हूं एम आर स्क्वायर का मल्टीप्लाई कर दो, अगर एम आर स्क्वायर का मल्टीप्लाई करेंगे तो M into M M square V square, और ये आर है तो आर स्क्वायर, और इधर में क्या होगा तो ये जी एम, एम से क्या हो गया एम स्क्वायर और ये आर स्क्वायर. अब अपने को क्या करना भाई, तो अपने को थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ेगी इसमें। क्या है, M square V square R square, अपॉन में यहां पे अपॉन में एक आर चल रहा है, यहां पे अपॉन में एक आर चल रहा है, तो एक आर से एक आर तो कैंसिल हो गया। अब यहां से क्या करना है, एम स्क्वायर वी स्क्वायर और आर स्क्वायर, इसको मैं लिखता हूं एम वी आर का स्क्वायर इज इक्वल्स टू, ये हो गया मेरा G M M square R, क्योंकि नीचे एक आर बचा हुआ था, ये आर से आर कैंसिल हो गया। तो ये एम वी आर को क्या कहते हैं, कोणीय संवेग एक, अतः L इक्वल्स टू, इसकी जगह पे मैं L पुट कर दूं, L square is equals to G M M square R, तो L is equals to under root of G M M square R. अब ये अकेला एम बाहर निकाल के क्या ही कर लेंगे, हमारे पास ऑप्शन जैसा दिया है उसके हिसाब से चल देते हैं, under root of G M M square R, है ना। ऑप्शन नंबर डी मेरे को दिख रही है कि भैया बिल्कुल सही है, ठीक है। ये कोणीय संवेग भाई पिछले चैप्टर का थोड़ा सा काम है, है ना। आइए क्रॉस वेरीफाई करते हैं, D is the correct one, D बिल्कुल सही है। अगले सवाल पे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 47। एक ग्रह पर पलायन वेग वीई है, यदि ग्रह की त्रिज्या समान रहे किंतु उसका द्रव्यमान चार गुना हो जाए तो पलायन वेग कितना हो जाएगा? तो पलायन वेग हमें पता है, देखिए V, V E is equals to under root of two G R होता है। अब मैं कहता हूं कि भैया त्रिज्या समान रहे और द्रव्यमान चार गुना हो जाए, त्रिज्या समान रहे यानी आर तो कांस्टेंट है, जी की वैल्यू जो होती है ये कितनी होती है, तो ये होता है भैया हमारा जी एम अपॉन में आर स्क्वायर, त्रिज्या तो कांस्टेंट है, यानी ये जी जो है ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल किसके, एम के। अगर ये डी जी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है एम के, तो मैं ऐसा भी लिख सकता हूं कि वीई जो होगा वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा टू एम के, under root of two M के। अब कह रहे हैं कि कितनी गुना हो जाए भाई, तो ये हो रहा है हमारा चार गुना हो जाए तो पलायन वेग कितना हो जाएगा, टू एम का ये तो एम ही ना, टू तो कांस्टेंट था, ये तो कांस्टेंट है, ये कांस्टेंट है, ये एम के, तो VE proportional to under root of M की जगह पे कितना चार एम कर रहे हैं तो फोर रख देता हूं, तो ये वीई जो हो गई ये हो गई, रूट से बाहर ये आएगा तो कितना हो जाएगा टू, मतलब ट्वाइस हो गया। या फिर अगर डायरेक्ट ऐसे देख करके समझ में आ रहा है, अगर ऐसा नहीं कर पा रहे तो अपन ऐसा कर सकते हैं इस चीज को। हम लोगों ने यहां से देखा कि वीई जो है ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल निकला अंडर रूट ऑफ एम के। अभी अंडर रूट ऑफ एम के निकला है तो मैं कहता हूं V one upon V two जो होगा वो बराबर हो जाएगा under root of M one upon M two के। अब वो कह रहे हैं कि एम टू जो है वो फोर टाइम्स ऑफ एम वन है, तो रख दो ना भैया, लो M one upon four times of M one, M one से एम वन कैंसिल हुआ, under root of one upon four, that means one upon two.
ठीक है, कितना हो गया वन अपॉइंट टू, मतलब we, we to जो है, वी टू जो है twice of, twice of V one है, खत्म। अब यहां पर वी ई के टर्म्स में बात कर रहे हैं तो लिख लो वी टू जो होगा ट्वाइस ऑफ वी ई होगा, है ना, ट्वाइस ऑफ वी ई होगा। बी ऑप्शन बिल्कुल सही है, B option is the correct one. Let's check the answer, बिल्कुल सही। चलिए अगले सवाल पे बढ़ते हैं भैया, क्वेश्चन नंबर 48। एक व्यक्ति लिफ्ट में भार, अ, एक व्यक्ति का लिफ्ट में भार जब स्थिर है और जब वह एक समान त्वरण ए से नीचे जाता है का अनुपात थ्री अनुपात टू है, तो ए का मान, ठीक है, ए का मान जी के, जी जो है गुरुत्वीय त्वरण इसके टर्म में कितना हो जाएगा। तो यहां पे मैं कह रहा हूं कि ये जो, जो भर, लिफ्ट में भार जब स्थिर है तब, स्थिर है तब, स्थिर है मतलब क्या है एम जी वो, और अगर जब वो नीचे की तरफ जा रहा है तब, तो एम जी अपॉन नीचे की तरफ जब जाएगा तो एम वन प्लस, या फिर डायरेक्टली लिख लेता हूं A upon G minus one, ठीक है, नीचे की तरफ जा रहा है तब, नीचे की तरफ जब जा रहा है तो क्या हो जाएगा M A upon G minus one, ये बराबर है किसके भैया, तो ये है बराबर तीन अनुपात दो के। तो यहां पे मेरे से ए की बात की जा रही है, हाँ ए की बात की जाए, एम से एम उड़ा दीजिए, क्या बचा भैया G is equals to three upon two times of A upon G minus one, ठीक है, यहां पे ये, आ, ओपन ही कर देते हैं, ठीक है, ये हो गया two G is equals to three A upon में जी माइनस माइनस थ्री, ये अंदर मल्टीप्लाई होगा माइनस थ्री। अब अगर मैं अगर एलसीएम ले लूं तो भी ये two G is equals to three A, इसको एलसीएम ले लीजिए तो minus of three G upon में जी, यानी ये two G square is equals to three A minus three G, इसको इधर भेज दीजिए तो three two G square minus of three G इधर आकर के हो गया plus of three G upon में three is equals to A, ठीक है, ये कितना हो जाएगा भाई टू ए, अच्छा जस्ट अ मिनट, कुछ तो, कुछ तो मिसिंग है इसके अंदर, क्या मिसिंग है, ठीक है ना, एम ए के टर्म्स में इसको कैलकुलेट कर लेते हैं, ठीक है ठीक है ठीक है, जस्ट, जस्ट होल्ड, एक बार फिर से देखते हैं इसको। मैं कहता हूं कि यहां पर जो गिवन है हमारे पास में M G upon M G minus A, यही गिवन है, है ना, एम जी माइनस ए, इसकी वैल्यू गिवन है थ्री अपॉन टू, एम से एम कैंसिल, तो G upon three upon two times of G minus A, इसको इधर रखिए two G is equals to three G minus three A. अब ठीक है, इसको अगर इधर भेजता हूं तो minus three G is equal to minus three A, two G minus three A, तो एक माइनस चला गया, मतलब minus G is equal to minus three A. A के टर्म्स में अगर लिखेंगे तो जी अपॉन थ्री हो जाएगा हमारे ए की वैल्यू, जी अपॉन में थ्री, ठीक है, B option, option number B, ठीक है। चलिए अगले सवाल पे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन्थ पे बढ़ते हैं, क्रॉस वेरीफाई भी कर लेते हैं, ठीक है। फोर्टी नाइन्थ कह रहे हैं कि पृथ्वी व चंद्रमा के द्रव्यमान क्रमशः एम वन व एम टू तथा त्रिज्याएं क्रमशः आर वन आर टू है, इनके केंद्रों के बीच की दूरी डी है, इनके मध्य एक बिंदु से m द्रव्यमान के कण को किस न्यूनतम वेग से प्रक्षेपित करना चाहिए कि वो अनंत पे पहुंच जाए। तो इसका मतलब है कि पृथ्वी और चंद्रमा के बीच में, पृथ्वी और चंद्रमा के बीच में एक पॉइंट है, इनके मिड पॉइंट पर m है ना, इनके केंद्रों के बीच की दूरी, पृथ्वी तथा चंद्रमा का द्रव्यमान, पृथ्वी का द्रव्यमान हम कह लेते हैं m1 है, ये हमारा m2 है, और यहां से यहां तक की जो टोटल दूरी है, ये ये यहां से यहां तक की, ये टोटल दूरी कह रहे हैं कि भैया ये टोटल दूरी यहां से यहां तक की आप ले लो d। अगर ये पूरी d ले ली तो ये आधा दूरी है d अपॉन टू, और ये आधी दूरी भी है कितनी भैया d अपॉन में टू, ठीक है। आ, दूरी d है, है ना, और त्रिज्या आर वन आर टू है, ठीक है, त्रिज्या आर वन आर टू है, इनके बीच में एम द्रव्यमान कण पर न्यूनतम वेग से, ठीक है, इस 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 पॉइंट पे इसको जब हमें प्रक्षेपित करना है तो मैं कहता हूं कि मध्य बिंदु पर कुल स्थितिज ऊर्जा बराबर होनी चाहिए कुल गतिज ऊर्जा के। कारण क्या है भाई, क्योंकि यहां पर ये टोटली कितना हो जाएगा जीरो। मतलब ऐसा कहना चाह रहा हूं कि मैं यहां पर हाफ एम वी स्क्वायर जो होगा, ठीक है, ये बराबर हो जाएगा टोटल पोटेंशियल एनर्जी के। अब टोटल पोटेंशियल एनर्जी यहां पर होगा कितना, तो जितना ये इस वाले द्रव्यमान की वजह से उतना ही इस वाले द्रव्यमान की वजह से। मतलब ऐसा कह सकता हूं मैं कि यहां पर पहले वाले द्रव्यमान की वजह से देखिए, पृथ्वी की वजह से देखिए, तो पृथ्वी की वजह से हो जाएगा जी एम वन एम, है ना, G M one M upon कितना भाई, ये तो दूरी है डी अपॉन टू प्लस इसकी जगह से अगर चलेंगे तो ये कितना होने वाला भाई, तो ये हो जाएगा G M two M upon D upon में टू, ठीक है। अब क्या काम करना भाई, तो ये उठा करके इन दोनों को सॉल्व करते हैं, तो यहां से दिख रहा है one upon two M V square is equals to M M M तो कटा भी सकते हैं, खैर कटाते हैं अभी रुक जाइए। देखिए ये D upon two D upon two, तो इसमें से जो कॉमन है उनको कॉमन कर देते हैं। मैं कहता हूं जी M G M upon D upon two, ठीक है, ये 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 D upon two is into into into, अंदर क्या बच गया, तो यहाँ से बच गया एम वन और यहाँ से बच गया एम टू, ठीक है। अभी अब क्या करना है, तो ये वन अपॉन टू, एम से एम तो कैंसिल हो गया, one upon two V square, small M से स्मॉल एम कैंसिल हो गया, इस टू को ऊपर पहुंचाइए तो टू जी अपॉन में D M one plus M two. मुझे क्या चाहिए भैया, मेरे को वी स्क्वायर की वैल्यू चाहिए, तो एक काम करते हैं ना, ये वी स्क्वायर के लिए इस टू को भी इधर पहुँचा दीजिए, तो V square is equals to four G upon में D M one plus M two, V is equals to under root of four G upon में D M one plus M two. अब जरा देखते हैं कुछ है क्या ऐसा, तो जी अपॉन में डी, जी अपॉन में D M one plus M two है, है, बस ये फोर का टू बाहर कर दीजिए, फोर का रूट के बाहर आ जाएगा टू, जी अपॉन में D M one plus M two. M one M two कौन है भाई, तो एक पृथ्वी और एक चाँद का द्रव्यमान है, तो ऑप्शन नंबर कौन सा हो गया, ऑप्शन नंबर हमारा फर्स्ट है, टू जी अपॉन में डी, टू जी अपॉन में D M one plus M two, M one plus M two, ठीक है। चलिए तो यहाँ पे हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन्थ होता है सॉल्व। बढ़ते हैं अपने क्वेश्चन नंबर फिफ्टियथ के लिए, एंड ये लास्ट क्वेश्चन है इस, इस सेशन का। यहाँ पे कह रहे हैं कि एक भूस्थायी उपग्रह को एक कक्ष से दूसरी कक्ष में ले जाया जाए, है ना, तथा दूसरी कक्ष की त्रिज्या पहली कक्ष की त्रिज्या की दो गुनी हो, ठीक है, तो दूसरी कक्ष में परिक्रमण काल कितना होगा। एक कक्ष से मुझे इसको चला करके कहाँ ले जाना है भाई, दूसरी कक्ष में ले जानी, और दूसरी कक्ष में क्या हो रहा है, तो टाइम जो है देखिए ये T square is directly proportional होता है भैया आर क्यूब के, तो मतलब T one upon T two is equals to हो जाएगा आर वन अपॉन में आर टू के क्यूब के, इधर ये हो गया स्क्वायर। अब क्या कह रहे हैं कि परिक्रमण काल कितना होगा, तो अगर इसको टी स्क्वायर इधर ले जाए तो इसका क्या बन जाएगा, अंडर रूट। अगर इसका अंडर रूट होगा तो अंडर रूट का मतलब कितना हो जाता है भाई, देखिए जैसे देखिए y square is equal to अगर आपके पास में एक्स क्यूब गिवन है तो y square is equal to लिखेंगे तो क्या लिखेंगे, एक्स क्यूब। इसका मतलब क्या होता है, वन अपॉइंट टू ना, तो एक्स क्यूब की पावर वन अपॉइंट टू मतलब क्या, तो एक्स की पावर थ्री अपॉइंट टू, ठीक है, एक्स की पावर थ्री अपॉइंट टू। तो यही काम यहाँ पर भी कर लेता हूँ मैं। मैं क्या कहता हूँ, एक्स की पावर थ्री अपॉइंट टू जैसे निकाला वैसे ही ये हो जाएगा टी वन अपॉन में T two is equals to ये हो जाएगा आर वन अपॉन में आर टू की पावर थ्री अपॉन में टू। अब जो जो कह रहे हैं उसकी बात करते हैं। कह रहे हैं भूस्थायी उपग्रह को, भूस्थायी मतलब चौबीस घंटे टाइम पीरियड, ठीक है, एक कक्ष दूसरी कक्ष में ले जाया जाता है तो दूसरी कक्ष में त्रिज्या पहली कक्ष की त्रिज्या की दो गुनी हो जाती है, मतलब आर टू जो है वो ट्वाइस ऑफ आर वन है, और T2 जो है वो 24 आवर्स है, तभी तो वो वो कैसे भाई भूस्थाई है, है ना, तुल्यकाली है, ठीक है, जियोसिंक्रोनस है। तो ये हो जाता है हमारा एक कक्ष से दूसरी कक्ष में ले जाया जाता है, तो दूसरी कक्ष में टी वन, तो फिर तो टी वन है ना, टी वन, टी वन, ठीक है, क्योंकि दूसरी के तो पूछ ही रहे, तो टी वन की जगह यहां पर रख दीजिए 24 बटा में T two is equals to R one upon में are to, are one upon में are to, तो आर वन की जगह पे तो आर वन है ही, are to की जगह पे टू आर वन हो गया कि पावर थ्री अपॉन में टू, ये आर वन से आर वन कैंसिल हो गया है ना, आर वन से आर वन कैंसिल हो गया, तो 24 upon T two is equals to one upon two की पावर थ्री अपॉन में टू, मतलब क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो टी टू कितना आ जाएगा, 24 फोर इंटू टू की पावर थ्री अपॉन में टू, ठीक है। क्या हो जाएगा भाई इसका आंसर? तो ये फाइनली हमें 24 घंटे में, है ना, इसको अगर आप कैलकुलेट करेंगे तो 24 घंटे में, 24 घंटे में ये गुणा करना पड़ेगा मेरे को, 24 गुणे 24 गुणे कितना, तो ये रूट एट हो जाएगा, दो की पावर तीन कर दीजिए। इसको कैसे सॉल्व करते हैं, इसको देखिए टू की पावर थ्री अपॉन टू को सॉल्व करने का तरीका है, दो की पावर तीन कीजिए और इसका अंडर रूट कर दीजिए, तो ये कितना हो जाता है भाई, ये हो जाएगा दो की पावर दो दूनी चार दूनी आठ की पावर वन अपॉन टू, मतलब ये under root of, under root of eight है, तो चौबीस गुणे अंडर रूट ऑफ एट, ऐसा कुछ आंसर मुझे दिख रहा है क्या? तो यहां तो नहीं दिख रहा है। तो अंडर रूट आठ को भी थोड़ा सा सॉल्व कर लेते हैं, चार दूनी आठ होता है तो एक दो बाहर आ जाएगा, two under root of two, तो ये इसको और करूं तो चौबीस गुणे टू रूट टू, चौबीस दूनी अड़तालीस रूट टू, कितना हो जाएगा इसका आंसर, अड़तालीस रूट टू, मतलब B is the correct one, B option बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है, अड़तालीस और रूट टू, क्रॉस वेरीफाई कर लेते हैं भाई, बिल्कुल सही है। चलिए, तो यहां पर हम लोगों ने टॉप 50 MCQs क्वेश्चंस को कर लिए हैं और इस पे बेस्ड जितने भी तरीके के कॉन्सेप्ट्स हैं उनको एक बार फिर से हम लोगों ने रिवाइज कर लिया है। तो इसी तरीके से सिंपली बने रहिए Magnet Brains के साथ, क्योंकि Magnet Brains हमेशा हमेशा से कमिटेड है भाई एक हाई क्वालिटी एजुकेशन प्रोवाइड करने के लिए, एंड ये सारे ही कोर्स कंटेंट हम लेकर के आते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट। ये पूरे कोर्स कंटेंट होते हैं ncert बेस्ड, मतलब आप किसी भी स्टेट बोर्ड से हो या फिर आप सेंट्रल बोर्ड से हो, आपके स्टेट बोर्ड में एंड सेंट्रल बोर्ड में ncert को ही फॉलो करते हैं। दैट मींस ये पूरा कोर्स कंटेंट आपके लिए है। साथ ही साथ और इंप्रोवाइजेशन और इंप्रूवमेंट के लिए Video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, लिंक को फॉलो कीजिए एंड चेकआउट कर सकते हैं आप बुक्स एंड ई बुक्स जो कि एक्सक्लूसिवली Magnet Brains की टीम द्वारा आपके लिए डिजाइन की गई है। एंड अब तो वो हिंदी मीडियम में भी अवेलेबल है।
साथ ही साथ जिस तरीके से आप हमसे कनेक्टेड है हमारे यूट्यूब चैनल पे, इसी तरीके से आप हमसे कनेक्ट हो सकते हैं हमारे social media platform that is Facebook, Instagram, Twitter, Telegram पर, जहां पर कोई सजेशंस, कोई सुझाव हो वो हम तक पहुंचा सकते हैं। एंड हमारी तरफ से कोई नई अनाउंसमेंट, कोई नई इंफॉर्मेशन आती है वो फटाफट आप तक पहुंच सकती है। तो जल्दी से इस Video को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब एंड इससे अपने दोस्तों में शेयर करना बिल्कुल भी नहीं भूलेंगे, क्योंकि उन्हें भी तो बताना है कि Magnet Brains Hindi लेकर के आते हैं क्वालिटी एजुकेशन एक्सपीरियंस टीचर्स के साथ, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। तो मिलते हैं हम अपने अगले सेशन में कुछ और धमाकेदार MCQ क्वेश्चंस के साथ। तब तक के लिए आप अपना और अपने आसपास सबका बहुत सारा ख्याल रखिए। Thanks for watching.